Hello students, welcome to Well Academy Plus. मेरा नाम है अब्दुल और आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले 13.4 एक्सरसाइज के सम्स और कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करें। और अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो मतलब कि स्फीयर वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो देख लेना, क्योंकि ये एक्सरसाइज जो है स्फीयर के ऊपर है और स्फीयर के फॉर्मूलाज वगैरह मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। सो सबसे पहले वो वीडियो देख लेना तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी। और अगर आप पहली बार well academy plus चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि यहाँ पे आपको मैथ्स के लेक्चर्स मिल जाएंगे और मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप मैथ्स में फुल मार्क्स भी ला सकते हो, सारी स्ट्रेटेजी सब कुछ डिस्कस करेंगे। सो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना और जल्दी से 1 लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर दो, बहुत ही पास है। अपने दोस्तों को जरूर से ये वीडियो शेयर करना। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। नाउ आगे बढ़ते हैं लेक्चर की तरफ। लास्ट वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व करवा दिया था 13.4 का। इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 2 से स्टार्ट करेंगे और इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना, मैं भी थोड़ा फास्ट जाऊंगा बिकॉज स्फीयर इतना डिफिकल्ट नहीं है, आसान है तो थोड़ा फास्ट जा सकता हूं मैं, ठीक है। और अगर अभी तक लाइक नहीं किया वीडियो को तो लाइक कर दो और अपने दोस्तों को शेयर करो, अपने क्लासमेट्स को बताओ कि क्लास 9 के सारे वीडियोस यहाँ पे मिल जाएंगे, उनको भी पता चलेगा और यहाँ पे उनको हेल्प मिल जाएगी। नाउ क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन था उसमें रेडियस था, इस क्वेश्चन में डायमीटर दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर 1 क्या कहता है कि डायमीटर जो है वो 14 है। सो डायमीटर जो है 14 है, तो डायमीटर 14 होता है तो रेडियस कितना होता है, रेडियस होता है 7। सो स्फीयर का क्या कहा है, Surface Area का है। स्फीयर का Surface Area और टोटल Surface Area सब सेम ही होता है। वो क्या होता है, 4 पाई आर स्क्वायर। Now 4 into twenty two by seven and seven into seven, एक 7 कैंसिल हो जाएगा, सेवन फोर ज़ार twenty eight and twenty eight into twenty अगर करते हैं तो टू एट्टी, टू एट्टी हो जाता है 560, ठीक है। एंड 28 इंटू 2 करते हैं तो वो भी 560 होता है, 56, तो ये आता है आपका six one six, 616 centimetre square. जी हाँ, सेंटीमीटर स्क्वायर में वैल्यू है तो 616 इसका फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, डायमीटर जो है 21 सेंटीमीटर है। उसके बाद यहाँ पे 4 pi r square same formula लगानी है। ये समझ लो तो ये चीजें करने से आप सोच रहे होंगे कि इसका बेनिफिट क्या है, इतना तो सिंपल क्वेश्चन है। सो ये करने से आपकी जो हैबिट बनती है स्फीयर के क्वेश्चन को सॉल्व करने की वो यहाँ पे अच्छी हो जाती है। मतलब आपकी सॉल्विंग कैपेसिटी या फिर कुछ नंबर्स कुछ कैलकुलेशंस रिपीट होते हैं वो आपके दिमाग में बैठ जाएंगे, ठीक है। करके देखना आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। नाउ यहाँ पे अगर इसको सॉल्व करते हैं तो आर की वैल्यू क्या है, आर की वैल्यू हो जाएगी 10.5, ठीक है। 10.5 21 बाई 2 करेंगे तो 10.5 हो जाएगी, ठीक है। या फिर आप इसको क्या कर सकते हो, 21 बाई 2 भी कर सकते हो, ठीक है। 10.5 न लिखने की जगह पे 21 बाई 2 भी कर सकते हो, तो ये थोड़ा आसान हो जाएगा। 22 यहाँ पे हो जाएगा 63, इंटू ट्वेंटी टू ऐसा आ जाएगा, ठीक है। 63 तो 630, 630 कितना हो जाएगा 1200, 1260 प्लस 63 इंटू 2 कितना हो जाएगा तो 126, सो ये हो जाएगा 1386 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। सो ये हमारा पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन भी हो गया। उसके बाद नेक्स्ट है 3.5, डायमीटर क्या है 3.5, जाहिर सी बात है रेडियस क्या हो जाएगा तो रेडियस हो जाएगा 3.5 डिवाइड बाई 2 होगा, लेकिन मैं यहाँ पे लिखूंगा 3.5 की जगह पे 35 और डिवाइड में 20 लिखूंगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो पॉइंट है उसको अगर मैं यहाँ पे 35 करूंगा तो डिनोमिनेटर में 10 आ जाएगा, और रेडियस को, ये डायमीटर है, रेडियस को क्या करना पड़ता है डिवाइड बाई 2, मतलब कि और 2 मल्टीप्लाई किया तो 35 बाई 20 आ गया। फॉर्मूला वही है मेरे पास, 4 pi r square 4 into twenty two by seven and r की जगह पे आ जाएगा 35 by 20, 35 by 20, seven five ज़ा थर्टी फाइव, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव कैंसिल, फाइव फोर ज़ा एंड फाइव सेवन ज़ा, एंड उसके बाद ये 2 से कैंसिल हो जाएगा, ये 11 से seventy seven by two, seventy seven by two होता है, 75 का हाफ कितना होता है, 75 का हाफ होता है 37.5, एंड, uh, इससे अच्छा है 70 का हाफ करते हैं, 35 होता है, 35 प्लस 3.5 तो 38.5 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर आएगा। सो कैलकुलेशन इतना डिफिकल्ट नहीं है, एक हैबिट बनानी है हमें, ठीक है। सो आंसर को वेरीफाई एक बार कर लेते हैं कि आंसर हमारा सही आ रहा है। हो सकता है कि कैलकुलेशन में मुझसे गलती हो जाए और थोड़ा बहुत यहाँ पे स्किप कर जाऊं, संभाल लेना आप लोग, ठीक है। नाउ क्वेश्चन को ले लेते हैं नीचे और आगे बढ़ते हैं हमारे फर्दर दूसरे क्वेश्चंस की तरफ। सो, यहाँ पे क्वेश्चन कौन सा दिया हुआ है, थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन को सॉल्व करना है अभी। थर्ड क्वेश्चन क्या है, अब थोड़ा संभालना, क्योंकि पाई की वैल्यू जो है शुरुआत में दी गई थी 22/7, मतलब क्वेश्चन के हेडिंग में 22/7 दी हुई है। नाउ कुछ क्वेश्चंस के अंदर पाई की वैल्यू दी जाती है, तो उसका ध्यान रखना है, क्योंकि जब आप एग्जाम में सॉल्व करते हो ना, देखो आंसर मैटर नहीं करता, आंसर आपका सेम ही आएगा, थोड़ा बहुत डिफरेंस आएगा, लेकिन एग्जाम में जब आपको मेथड करनी है, सो मेथड करते वक्त आपको जो पाई की वैल्यू दी है, कहा गया है, वही वैल्यूज को पुट अप करना होगा, ठीक है। सो, ऐसा मैं प्रीवियस मेरी काफी वीडियोस में मैंने देखा नहीं था, सो, आपके कमेंट्स पढ़ के मैं अभी इस चीज को भी यहाँ पे सुधार रहा हूँ। आंसर में कोई फर्क नहीं आता है, बस वो एक फॉर्मेलिटी होती है, क्वेश्चन में कहा जाता है तो करना पड़ता है। Find the total surface area of hemisphere of radius 10 centimetre. Radius जो है 10 सेंटीमीटर है, रेडियस जो है 10 सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे total surface area of hemisphere क्या है, total surface area of hemisphere का है। Total surface area of hemisphere होता है 3 पाई आर स्क्वायर, एंड यहाँ पे वैल्यूज को पुट अप करेंगे तो 3 इंटू थ्री पॉइंट वन फोर रखेंगे, ठीक है।
and 10 into 10। So ये हमारा काम आसान हो गया। कैसे आसान हो गया कि भाई यहाँ पे ten ten into ten hundred, hundred को 3.14 से मल्टीप्लाई करो तो 314 हो जाता है। एंड फाइनली जब आप इसको सॉल्व करते हो तो यहाँ पे आता है सिक्स हंड्रेड, सॉरी नाइन हंड्रेड आ जाता है। 300 इंटू 3 करेंगे तो फिर यहाँ पे 30 हो जाएगा, ठीक है। लेट्स और इसको थोड़ा अच्छा कर लेते हैं तो 14 थ्री हो जाता है 42। सो वेरी सिंपल, यहाँ पे आ जाएगा आंसर आपका 942 सेंटीमीटर स्क्वायर है। जी हाँ, यहाँ पे सेंटीमीटर वैल्यू है तो सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर आएगा, ठीक है। नाउ आप में से बहुत सारे सोच रहे होंगे कि मल्टीप्लिकेशन किस तरीके से कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे सिंपल सा एक ही काम करता हूँ। मैं क्या करता हूँ कि जो भी नंबर होता है ना उसको नियरेस्ट जीरो के पास लेके जाता हूँ। जैसे 314 को मैं लेके गया 300 के पास, सबसे पहले 3 से मल्टीप्लाई किया क्योंकि वो आसानी से मेरा दिमाग कर सकता है, हर किसी का कर सकता है, आपका भी कर सकता है। 3 थ्री ज़ा नाइन तो 900 आया। अब बचा क्या, 14 बचा, तो 14 थ्री ज़ा तो वो तो हमें भी पता है वो क्या है 42, और इसका प्लस भी हमारा दिमाग आसानी से कर लेता है, तो हमें इन शॉर्ट मल्टीप्लिकेशन करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। सो ये हमारा आंसर आ गया। सो, काफी सिंपल था, बस थोड़ा पाई की वैल्यू का ध्यान रखना है। चलो तो अभी आगे बढ़ते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, radius of a spherical balloon increases from 7 centimetre to 14 centimetre. Radius of spherical balloon जो है वो यहाँ पे क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। अब कितना बढ़ जाता है, तो भाई यहाँ पे इन्होंने कहा है कि as air is being pumped into it, मतलब उसके अंदर एयर बढ़ा, मतलब पंप किया तो रेडियस इसका बढ़ गया। पहले रेडियस था 7, बढ़ के कितना हो गया 14। ना इन्होंने क्या कहा है, ratio of areas of the balloon in two cases, दोनों के एरिया का रेशियो फाइंड करना है, ठीक है। अब रेशियो हम फाइंड कर लेंगे, ठीक है, रेशियो फाइंड कर लेंगे, बहुत आसान है, लेकिन रेशियो के लिए एरिया चाहिए। सो 4 पाई आर स्क्वायर यहाँ पे इसका एरिया है, इसका भी एरिया 4 पाई आर स्क्वायर है। अब क्या करना है एग्जाम में, आपको यहाँ पे लिख देना है आर वन, इसको लिख देना है आर टू, ध्यान रखना, इसको आर वन, इसको are to. सो ये हो जाएगा R one R two square. Ratio रखना है, रेशियो बनाना है ना। सो काफी सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इसका एरिया फाइंड किया, इसका एरिया फाइंड किया और फिर सब रेशियो में रखा। मैं ऐसा नहीं करूंगा। 4 pi R one square upon 4 pi R two square math कर सकते हैं, जिसमें 4 पाई 4 पाई तो कैंसिल हो गया, तो सॉल्व क्यों करें हम पाई की वैल्यू। आर वन का स्क्वायर मतलब 7 का स्क्वायर, जिसको 7 इंटू सेवन लिख सकते हैं, एंड are to का स्क्वायर मतलब 14 का स्क्वायर, उसका भी स्क्वायर अगर आपको नहीं पता है तो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सेवन टू जा सेवन टू जा आपका आंसर डायरेक्टली आ गया one by four, one is to four इसका रेशो है फाइनल आंसर, जो कि सॉल्व करने की कहीं भी जरूरत नहीं है। समझ में आया आप सभी को? इस तरीके से आप अपना टाइम बचा के एग्जाम में बहुत अच्छे से बाकी क्वेश्चंस जो डिफिकल्ट होते हैं उसको कर सकते हो, ठीक है। एंड इस यही यही एक ट्रिक होती है जो हर एक टॉपर फॉलो करता है, जिसका आपकी क्लास में जो पहला रैंक आता है ना, वो और कुछ नई चीजें नहीं करता है, उसको भी वही आता है जो आपको आता है, ठीक है। उसके पास कोई आई एम पीज नहीं होती है, वो ऐसे काम करता है जिसकी वजह से उसका टाइम बहुत बच जाता है।
I know आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको मैथ्स आता है, सब कुछ आता है, लेकिन एग्जाम में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, आप टाइम के सामने हार जाते हो, ठीक है। ए, काफी बार आप भी नोटिस करो आपके क्वेश्चंस रह जाते हैं और उसी के चक्कर में आपने काफी सारे क्वेश्चंस जल्दी जल्दी में गलत सॉल्व कर दिए। सो जो गए उसके भी मार्क्स गए, जो गलती से मतलब बाय मिस्टेक सिली मिस्टेक्स हुए उसमें भी मार्क्स चले गए। सो इसका ध्यान रखना है, ठीक है। आंसर को वेरीफाई कर लेते हैं, ठीक है, कहीं गलती ना हो जाए यहाँ पे। यस, वन इज टू फोर हमारा आंसर राइट है, ठीक है। नाउ इन्होंने यहाँ पे क्या कहा है, यस ओके, अगर आप इसके ट्रेडिशनल सॉल्यूशंस देखते हो ना इस क्वेश्चन के, तो आपको यहाँ पे बहुत बड़े बड़े सॉल्यूशंस दिखेंगे। मतलब यहाँ पे इसका एरिया फाइंड किया, इसका एरिया फाइंड किया, फिर रेशियो में रखा, और लंबी चौड़ी गेम होगी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। हमने चार क्वेश्चन तो कर लिए, अब यहाँ पे जो है फिफ्थ सिक्स सेवन तीन क्वेश्चन वापस से पिकअप कर लेते हैं। Let's pick up. सो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमने पिकअप कर लिया है। यहाँ पे अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं इसकी साइज और थोड़ी बड़ी कर देता हूँ, ठीक है, अब आपको विजिबल होगा। नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है a hemispherical bowl made of brass has inner diameter 10.5 centimetre. अब यहाँ पे थोड़े बहुत क्वेश्चंस जो है प्रैक्टिकल सिनारियोज पे होते जा रहे हैं। सो, हमें डायग्राम भी ड्रॉ करने पड़ेंगे। सो, हमारा जो हेमिस्फीयर है उसको हम ड्रॉ करते हैं, ठीक है। ये हमारा हेमिस्फीयर है, कौन से शेप में? बाउल शेप में है। तो बाउल शेप है। यहाँ पे इन्होंने कहा कि इनर डायमीटर इज 10.5, अंदर का डायमीटर, ठीक है। अब आप में से बहुत सारों को ऐसा लग रहा होगा कि ये इनर डायमीटर क्या है। ना देखो, आपके घर में बाउल होंगे, वो काफी सारे बाउल्स जो है ना बॉर्डर पे से बहुत ज्यादा थिक होंगे, जिसकी वजह से होगा क्या कि जब आप इसको अंदर से मेजर करोगे ना, एक यहाँ पे स्केल रख के मेजर करोगे ना, तो उसका मेजरमेंट अलग होगा। बाहर की तरफ मतलब कि स्केल का थोड़ा मेजरमेंट बढ़ा दोगे, बाहर की तरफ से मेजर करोगे तो बढ़ जाएगा। इसलिए इन्होंने इनर डायमीटर कहा है 10.5 सेंटीमीटर। फिर क्या कहा है, find the cost of tin plating it on the inside at the rate of rupees 16 per 100 centimetre square. 100 centimetre square पे सोलह रुपए यहाँ पे चार्ज करेगा टीन प्लेटिंग का, ठीक है, और वो भी इनसाइड करना है, तो जाहिर सी बात इनसाइड करना है तो हम इनसाइड का ही फाइंड करेंगे। सो, अगर अंदर किया जा रहा है और एरिया की बात चल रही है तो डायमीटर है 10.5, रेडियस क्या होगा, रेडियस हमारा हो जाएगा 10.5 मतलब कि 105/20। एक पॉइंट हटाने का 10 लगाया और डिवाइड बाई 2 करने के लिए हमने क्या किया, यहाँ पे 2 कर दिया। सो ये हमारा रेडियस आ गया। नाउ हमें क्या फाइंड करना है, एरिया फाइंड करना है, ठीक है। इनर साइड है हेमिस्फीयर का, हेमिस्फीयर ऊपर से क्लोज है नहीं, हमें इनर साइड का करना है, जिसकी वजह से एरिया जो है टू पाई आर स्क्वायर लगेगा। मान लो कि ऐसा कहते हैं कि इसको ऊपर से भी ढक दिया है, मतलब ऊपर से भी कवर कर लिया है, तो यहाँ पे थ्री पाई आर स्क्वायर आता है हेमिस्फीयर में, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आपको। So two pi r square है two into twenty two by seven into one zero five by twenty 105 बाई 20। नाउ इसको यहाँ पे आगे सॉल्व करते हैं, तो इसको हम पहले तो 5 से कैंसिल कर सकते हैं, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा फाइव फोर ज़ा, ठीक है। यहाँ पे जितना हो सके आपको कैंसिल कर देना है, जितना हो सके, ठीक है। ट्राई करो कि ज्यादा से ज्यादा आप कैंसिल कर दो। 33 इंटू ट्वेंटी वन बाई फोर, ठीक है। 33 इंटू ट्वेंटी कितना होगा, 660 प्लस 33, तो हो जाएगा 693 बाई फोर। फोर वन ज़ा फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, एंड अगर वन बचा हमारे पास, वन थ्री थर्टीन, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फिर अगेन वन बच गया, सो हमारे पास आएगा फोर टू ज़ा एंड फोर फाइव ज़ा। सो 173.25 सेंटीमीटर स्क्वायर ये इसका एरिया आया है ना। मैंने 33 इंटू ट्वेंटी वन कैसे मल्टीप्लाई किया, मैंने 33 इंटू टेन कर लिया दिमाग में, तो हो गया 330 इंटू ट्वेंटी करने के लिए इसका डबल मतलब कि 660 एंड 660 तो मेरे पास आ गया। फिर 33 ऐड किया क्योंकि 33 इंटू ट्वेंटी वन है, 20 मेरे पास आ चुका था। 33 वन ज़ा कितना होता है, 33 होता है, 660 प्लस 33 मेरा आंसर आ गया 173.25। नाउ 173.25 जो है उसको यहाँ पे आगे बढ़ाते हैं। नाउ कॉस्ट कितना दिया हुआ है, नाउ 16 रुपीज दिया हुआ है फॉर 100 सेंटीमीटर स्क्वायर। हमारे पास कितना है 173.25 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो उसका यहाँ पे चार्ज कितना लगेगा। सो जाहिर सी बात है 173.25 मल्टीप्लाई बाय 16 अपॉन 100, यही हम करेंगे, है ना। सो इसके लिए मुझे यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सो हम यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से हम और इसको अच्छा कर सकते हैं। कैसे, लेट्स ट्राई, हम कोई और मेथड अगर कर पाए, जैसे कि ये जो है मैंने 100 100 और किया तो मेरे पास यहाँ पे 200 है, ठीक है। अभी अब एक को यहाँ पे यूज करते हैं, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, ट्वेंटी फाइव, सिक्स ज़ा वन फिफ्टी, फिर टू ट्वेंटी थ्री बचा, ट्वेंटी थ्री एंड टू तो टू थर्टी टू, उसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी फाइव नाइन ज़ा टू ट्वेंटी फाइव, फिर थर्टी टू था तो हमारे पास सेवन बचा, सेवेंटी फाइव तो ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा, ठीक है ना, वेरी सिंपल। ये आ गया फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, है ना, क्लियर। नाउ 693 इंटू फोर करो तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व आ गया, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन तो थ्री आ गया, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर तो twenty seven, twenty seven seventy two. So two seven seven two divide by hundred आता है मेरे पास 27.72 रुपीज, ठीक है।
नाउ ये मेरे पास फाइनल आंसर आ गया 27.72, ठीक है। ओके, आंसर भी हमने वेरीफाई कर लिया। नाउ आंसर सच है या गलत है वो आपको कैसे पता चलेगा? जाहिर सी बात है कि 100 सेंटीमीटर स्क्वायर का 16 रुपए जब लग रहा है तो 173 मतलब 100 से थोड़ा ही ज्यादा हुआ, लेकिन 200 से तो कम हुआ, 200 से तो कम हुआ ना। 100 का अगर 16 लग रहा है तो 200 का कितना लगेगा, 32 लगेगा। और 173 क्या है, 173 200 से कम है, मतलब आपका आंसर जो है वो रेंज करेगा 32 के करीब, लेकिन 32 से कम में रेंज करेगा। सो आंसर जो आया है 27.72 वो राइट है, ये आपको ऐसे पता चलेगा। इस तरीके से आंसर्स को, अ, आप ऐसे जज कर सकते हो कि आपका आंसर सही है या गलत है, ठीक है। और कैलकुलेशन को आसान करने के लिए मैंने ये जो 100 मल्टीप्लाई किया था, क्यों किया उसका रीजन है। ये आप नंबर को देखो ना तो इस ये 25 से कैंसिल हो जाएगा, सो ये 100 भी कैंसिल हो रहा है। फिर 100 जो है 25 फोर ज़ा होता है तो 4 फोर ज़ा 16 से 16 जो बड़ी बड़ा नंबर है मल्टीप्लीकेशन में वो भी कैंसिल हो जाता है। सो ऐसे करके थोड़ा सा आसान कर दिया। सो आई होप आपको ये चीज भी समझ में आ गई होगी। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर हमने देखा कौन सा, फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखा, और उम्मीद करता हूं आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। ये 13.4 का पहला पार्ट है। नेक्स्ट वीडियो में इस एक्सरसाइज को मैं कंप्लीट कर दूंगा। उम्मीद करता हूं आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और सब कुछ क्लियर हुआ होगा। अगर समझ में आया कमेंट करके जरूर से बता देना। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो, क्योंकि आपको ऐसे क्लास 9 इंटरेस्टिंग लेक्चर्स जहां पे मैं आपकी कैलकुलेशन मेथड और अंडरस्टैंडिंग को बहुत ही आसान कर दूंगा। सो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।